दिल्ली हाई कोर्ट ने शाही ईदगाह के पास स्थित DDA पार्क मामले में बड़ा फैसला सुनाते हुए तेरह हजार वर्ग मीटर के पार्क को दिल्ली विकास प्राधिकरण की संपत्ति घोषित करते हुए वक्फ बोर्ड के दावे को खारिज कर दिया है। शाही ईदगाह के पास स्थित जमीन का फैसला आने के बाद डीडीए और एमसीडी के अधिकारी मौके पर पहुंचे और मूर्ति लगाने के काम की शुरुआत की। सुरक्षा की दृष्टि से ईदगाह परिसर के चारों ओर बैरिकेडिंग लगाकर आने जाने वालों के लिए रास्तों को बंद कर दिया गया है और किसी भी स्थिति से निपटने के लिए भारी भरकम सुरक्षा के इंतजाम किए गए हैं। तो वहीं मौके पर अर्धसैनिक बल के अलावा स्थानीय पुलिस और डीडीए के अधिकारी मौजूद हैं। रानी लक्ष्मीबाई की प्रतिमा की स्थापना के समर्थकों ने हाईकोर्ट में फैसले का स्वागत किया। उन्होंने कहा कि ये फैसला महारानी लक्ष्मीबाई की विरासत को सम्मानित करने के लिए एक महत्वपूर्ण कदम है।